मूसावादा वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
मुसावादा वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
सारथी जी कंसेप्ट करिए।
आ, सर
कंसेप्ट का टाइम हो चुका।
मूसावादा वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
सर मैं गुजारिश करूँगा Sudhir Raj sir से कि वो कंसेप्ट के ऊपर अपनी बात रखें।
Sudhir Raj ji.
जी, सारथी जी कह रहे हैं बात रखनी है और हमारे एंकर कह रहे हैं कि बात रखें और कह रहे हैं बार बार कि आपकी बात रखी जाएगी और आप अपनी बात रखिए। और ये भी सुनने में आ रहा है कि हमारे पास बहुत टाइम है, हम टाइम देंगे, हम सत्तर साल से बात को रख रहे हैं और बात रखते रखते कितनी बातें हमने रख ली हैं, मेरे ख्याल में गोदाम के गोदाम हमारी बातों से रखे हुए से भरे हुए होंगे चारों तरफ। मगर भाई काम को नहीं रख रहा, सिर्फ बात ही बात रख रहे हैं। और हमने संगठनों के गोदाम बना लिए हैं, संगठनों में संगठन भी रख रहे हैं बहुत सारे और बात भी रख रहे हैं, बस दो काम रख रहे हैं। हमारे पास बातों के अलावा कुछ नहीं है। और जैसे ही काम रखने के लिए कहते हैं तो नौ और दो और ग्यारह दूर दूर तक दिखाई नहीं देते आदमी कहाँ है कहाँ नहीं है। बातों से रखने से अगर क्रांति होती तो अब तक हम सौ बार क्रांति कर चुके होते और दुनिया देखती कि हमने कितने बार क्रांति कर दी है। लोग परेशान हो जाते हैं हमारी क्रांति से। भाई भारत के ये जो लोग हैं जो अपने आप को S C S T O B C कहते हैं, खासतौर से इसमें एस टी हैं, ये बातें बहुत रखते हैं, इतनी बातें रखते हैं कि क्रांति भी परेशान होगी, कितनी बार हो क्रांति। पर बात रखने से तो क्रांति एक बार भी नहीं हुई। और बात रखने से और भाषण देने से और अपने संगठन बनाने से तो जो बाबा साहब का बोलते थे कि बाबा तेरा मिशन अधूरा हम करेंगे पूरा, तो पूरे को उर्दू में काम तमाम भी बोलते हैं। भाई काम तमाम कर दो, काम तमाम का मतलब है पूरा हो गया, खत्म हो गया, तो मिशन ही खत्म हो गया। अभी चर्चाएँ खूब चल रही हैं, खूब ज्ञान और तर्क और वितर्क और सतर्क और कुतर्क सब चल रहे, सारे तरह के तर्क इसमें चल रहे हैं। पर भाई बच्चों को कुछ नहीं मिल रहा और संगठन दावे पे दावे करे जा रहे हैं, दावे पे दावे करे जा रहे हैं और अपनी कमी कभी नहीं बताता कि तेरा एक संगठन था जो बाबा साहब ने बनाया, फिर वो दो हो गए, फिर वो चार हो गए, फिर वो आठ हो गए। तो बाबा साहब के संगठनों को नहीं जोड़ पाए, नहीं रख पाए, वो समाज को जोड़ने चले हैं, वो समाज की दावेदारी करेंगे।
ये इतने कमाल की बातें हैं कि हम सोच नहीं पाते, क्योंकि हमारे जो ऊपर सर पे बैठे हुए लोग जो हमारे दिमाग में बातें रखते हैं, बातें रखते हैं, उन्होंने हमारे दिमाग बंद किए हुए हैं और हमको भक्त बना रखा है। बड़े जोर शोर से कहते हैं फलाना संगठन बाबा साहब का संगठन है, बाबा साहब ने ये संगठन बनाया है। तो हम उनसे पूछते हैं भैया बाकी कौन से संगठन के अमेरिका के हैं, इनमें भी तो बाबा साहब के फोटो लग रहे हैं। तो कहता नहीं जी ये बाबा साहब का संगठन है, बाकी संगठन लोगों ने बनाए हैं। अच्छा तो भैया वो लोग बाबा साहब के नहीं होंगे, चलो तुम्हारा बाबा साहब का संगठन है, तो भाई तुमने बाबा साहब के संगठन की क्या लाज रखी? क्योंकि जी हमने तो बाबा साहब के संगठन के दो टुकड़े कर दिए। वो धर्म वालों से पूछते हैं तुमने क्या लाज रखी, कि जी हमने तो कई टुकड़े कर दिए। तो राजनीति वालों से पूछते हैं भाई तुमने बाबा साहब के संगठन की क्या लाज रखी, कह रहे हमने तो कई सारी पार्टी बना दी बाबा साहब के संगठन की। ये वो बाबा साहब के मानने वाले लोग हैं और हमारे जैसे मूर्ख पैसे पे पैसे दिए जा रहे हैं, पैसे पे पैसे दिए जा रहे हैं और बातों में आए जा रहे हैं और जय जयकार कर रहे हैं और नतीजा अपने घर लेके आते हैं। जो बड़े हैं उनकी नौकरी चली गई, किसी का सीआरएस, किसी का वीआरएस, किसी को निकाल दिया, किसी का डिपार्टमेंट बेच दिया, और जो आने वाले लोग हैं उनके लिए नौकरी खत्म, लेटरल एंट्री शुरू, और प्राइवेट में सारा का सारा ठेकेदारी प्रथा। और ठेकेदारी प्रथा वही प्रथा है जो पहले गांव के अंदर मुनीम बेगारी कर, कराते थे और शहरों के अंदर लाला बेगारी कराते थे, वही है। बारह घंटे काम करो, दे दिया कुछ तो दे दिया, नहीं तो भाग जाओ यहाँ से। एक टाइम के चने चबने मिलते थे, उसी में पूरे दिन हमारा आदमी काम करता था, क्योंकि जीना था उसको, सांसें लेनी थी उसको। ये बातें लोगों को अभी समझ नहीं आ रही हैं। ये समझ में तब आएंगी जब गले में आगे हांडी और पीछे झाड़ू, और इस बार तो हो सकता है झाड़ू और हांडी भी ना हो, क्योंकि हालत और भी ज्यादा खराब होने वाली है। इस बार तो मामला ही साफ हो जाएगा, नस्लें साफ हो जाएंगी, क्योंकि कुछ मिलेगा ही नहीं। और अगर हम अपनी बातें रखते रहे, बातें रखते रहे, बातें रखते रहे और ये इंतजार करते रहे कि हमारी कोई सुन ले, हमारी कोई सुन ले, तो करने वाला तो कोई आएगा नहीं, तो सब बताने वाले आएंगे। तो जिस नस्ल में, जिस कौम में, जहां कबीले के अंदर बताने वाले सारे हों और करने वाला कोई ना हो, उनकी मौत निश्चित है। और हमारी जो मौत है अगले दस साल से लेके तीस साल में निश्चित है। तीस साल के बाद में ना तो हमारा कोई पढ़ा लिखा आदमी कोई काम कर सकता है, ना हमारे वकीलों को रोजगार मिले, ना हमारे डॉक्टरों को मिले, ना ही कोई आगे डॉक्टर बने, ना ही कोई आगे वकील बने। ये घर मकान दुकान जो दो चार इकट्ठे किए हुए हैं ये बिक जाएंगे, जमीन जायदादें बिक जाएंगी, क्योंकि बच्चे पढ़ाने हैं, उनको रोटी खिलानी है, उनको आदतें लग गई हैं जीवन की बढ़िया जीने की, अच्छे कपड़े पहनने की, अच्छे रहने की। आएगा कहीं से है नहीं और पूरा जाएगा तो काम कैसे बनेगा। जो लोग ये सोचते हैं कि हमने मकान बना लिया, हमने दुकान बना ली, हमने जमीनें खरीद ली हैं, तो पहले ashok के समय भी हमारी जमीनें, दुकानें, सारी इंडस्ट्री सब कुछ हमारे थे। जब उस समय बिक सकते हैं सारे के सारे, उस समय छिन सकते हैं सारे के सारे, उस समय लूटे जा सकते हैं सारे के सारे। तो अभी तो जमाना और भी ज़्यादा बर्बर हो गया है तो अब थोड़ा जल्दी होगा, क्योंकि अब तो जो मॉब लिंचिंग होती है, एक नया नारा आता है मॉब लिंचिंग। क्या हुआ, भीड़ आई और छीन छान के चली गई तो कोई केस भी नहीं बनता। वैसे भी केस बन जाए तो सुनता कौन है। सारे लोग हम सब जानते हैं कि कितने केस बने और कितनों में सजा हुई और कितनों में नहीं हुई, ये वो सब बेकार की बातें हैं। क्योंकि हमारे लोग ये कहते हैं कि जो संविधान है उससे हमारा अधिकार है, संविधान में ये रक्षा सूत्र है, संविधान में ये लिखा हुआ है, लॉ ऐसा कहता है, लॉ वैसा कहता है। भैया जिसका संग ना हो, जिसके पीछे आदमी ना हो, जिसके पीछे पावर ना हो, चाहे वो पैसे की हो, चाहे वो आदमियों की हो, चाहे वो सत्ता की हो, चाहे वो संघ की हो, लॉ उसके फेवर में कभी नहीं जाता। न्याय उसके फेवर में नहीं होता। न्याय को तोड़ने मरोड़ने के न्याय के अंदर ही बहुत सारे रास्ते बनाए हुए हैं। तो हमारा तो खत्म होना निश्चित है। अगर हम सिर्फ अपनी बात रखते रहे और हम इस बात पर नाराज होते रहे कि उनको बात रखने का मौका नहीं दिया या हमारी बात नहीं सुनी, तो यहाँ तो सुबह से लेकर शाम तक पूरे भारत के अंदर सात सौ सैंतालीस जिलों के अंदर और जितनी ये राजधानी है, यहाँ हर सैटरडे संडे को हर दिन लोग सुना रहे हैं। व्हाट्सएप भरा पड़ा है, इतने फंक्शन चल रहे हैं, इतने कार्यक्रम चल रहे हैं, इतनी नेतागिरी चल रही है। उनतीस लाख संगठन और चार लाख चार लाख एक्टिव है और धनाधन धनाधन राष्ट्रीय कार्यक्रम लग रहे हैं, धनाधन राष्ट्रीय कार्यक्रम, और राष्ट्र हाथ में नहीं आ रहा भाई। इतने सारे राष्ट्रीय कार्यक्रम तो दुनिया में कहीं नहीं लगते, भारत के अंदर भी ये शेड्यूल cast जैसे लोगों को छोड़ के कोई नहीं लगाता। कभी कभार किसी ने इक्का दुक्का कोई कार्यक्रम लगा दिया लगा दिया, बाकी सब चुपचाप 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 काम करते हैं। ये चुपचाप काम करना हमारा ही काम था जो हम करते थे और हमसे ही लोगों ने सीखा और शोर नहीं मचाया और काम करते रहे, काम करते रहे, काम करते रहे और काम करते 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 सब कुछ ले गए। ये नियम हमारा था जो हमारे संघ में चलता था। और ये जो संघ है, ये संघ बड़े कमाल का संघ है, जिसको रोज बोलते हैं हम संघं शरणं गच्छामि, रोज बोलते हैं हम हमारा संघ है, रोज बोलते हैं हम हमारे बाबा साहब ने लिखा है भारत गणराज्य संघ, पर उस संघ को हम समझते नहीं, हम तो सिर्फ संगठन समझते हैं। जहां एक प्रधान होगा, जहां एक जनरल सेक्रेटरी होगा, जहां कुछ नेता होंगे, जहां वो पैसा इकट्ठा करेंगे, जहां चंदा करेंगे, मगर संघ को क्यों समझेंगे? क्योंकि नेता अगर इस संघ को समझ भी जाता है तो करेगा क्या इस संघ में? राजनीति यहाँ होती नहीं संघ के अंदर। पुराना संघ है हमारा, समण संघ है, बुद्ध से पहले का संघ है, उसमें राजनीति ना तब होती थी ना अब होगी, ना उसमें पैसे लिए जा जाते थे। पहले कोई पैसा नहीं लिया जाता था समण संघ के अंदर, संघ के अंदर। अब यहाँ जो ये वीदा पीपल है, ये भी संघ है, यहाँ भी पब्लिक से कभी पैसा नहीं लिया जाता, ना ही लिया जाएगा भविष्य में।
तो तब भी मंच माला माइक नहीं होती थी, तो अब भी मंच माला माइक नहीं है। यहाँ कोई मंच नहीं, यहाँ कोई माइक नहीं, यहाँ कोई माला नहीं, ऐसा ये संघ है, सिंपल साधारण। तो पहले भी कोई नेता नहीं होता था, वहीं से नियम लिया कि यहाँ भी कोई नेता नहीं होगा। तो लोग कहते हैं अरे बिना नेता के कैसे करोगे भाई? अरे भाई आप बता दो, पुराने समय से लेके अब तक हमारे कितने नेता रहे हैं? संघ का एक भी नेता का अगर नाम बता दो आप, तो हम मान जाएं कि नेता की जो कल्चर है वो हमारी है। नेता का मतलब होता है लोगों के समूह के ऊपर एक व्यक्ति, जिसको मनुस्मृति में इंद्र कहते हैं। और एक व्यक्ति को हटाना, एक व्यक्ति को खरीदना, एक व्यक्ति को मारना, एक व्यक्ति को तोड़ना, एक व्यक्ति का एक्सीडेंट कराना, एक व्यक्ति को मर जाना बड़ा आसान होता है। यही वो चाहते हैं कि संघ ना बने, संघ उनका रहे, हमारे तो संगठन बनते रहें। एक व्यक्ति जो तीस चालीस साल में आगे बढ़ेगा, लोग उसको आगे बढ़ाएंगे, उसको भरोसा करेंगे, फिर उसको खरीद लेंगे, उसको व्यभिचार में फंसा देंगे, उसको किसी सरकारी काम में फंसा देंगे, और मानता है तो मानता है, नहीं मानता है तो उसका एक्सीडेंट करा देंगे या उसको कुछ ना कुछ कर देंगे, मर मरा जाएगा, पैरालिसिस हो जाएगा, बूढ़ा हो जाएगा, तड़प के मरेगा। तो फिर चालीस साल तक के लिए बात गई, फिर लोग मायूस हो जाएंगे, फिर इकट्ठे होंगे, फिर कोई आदमी आगे बढ़ेगा। तो वो हमेशा चाहते हैं कि एक व्यक्ति, दो व्यक्ति नेता रहें, जबकि संघ में नेता नहीं होता। संघ में तो पचास आदमी मर जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, सौ आदमी मर जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, संघ चलता रहता है, क्योंकि संघ को चलाने वाले संघ के लोग ही होते हैं, उसमें कोई नेता नहीं होता। तो पहले कोई वीआईपी कल्चर नहीं होती थी, ऐसा नहीं होता था कि जैसे जो सिद्धार्थ गौतम है, सिद्धार्थ गौतम के फादर जिनका खेत बहुत ज्यादा थे और बड़े मालदार थे, तो वो अगर श्रमण संघ की सभा में आते हैं तो उनके लिए अलग से सीट आएगी या ऊंची कुर्सी आएगी या ऊंचा बैठेंगे वो, तो वहां नेता नहीं होता था। तो यहाँ भी कोई नेता नहीं होता, यहाँ भी सारे लोग एक साथ बैठते हैं, या तो जमीन पे बैठे हैं या कुर्सी पे, मगर रहते सब बराबर ही हैं। तो उस समय भी कोई विरोध की बात नहीं करते थे। अभी हमारे लोग विरोध की बात बहुत करते हैं, और ये विरोध की बात कहाँ से सीखी है? मनुस्मृति से सीखी है। मनुस्मृति में हमेशा एक दुश्मन होता है, दुश्मन को वो हमेशा बताते रहते हैं। तो उन्होंने हमें दुश्मन बना दिया, हमारे नाम रख दिए, दैत्य रख दिया, असुर रख दिया, राक्षस रख दिया। हालांकि ये नाम बड़े अच्छे हैं, कभी फिर बताऊंगा कि सारे नाम हमारे हैं, बहुत अच्छे हैं। तो हमको दुश्मन बना के और वो हमारे अगेंस्ट में लोगों को कर दिया, हमारे लोगों को हमारे अगेंस्ट में कर दिया। मगर समण संघ में विरोध की एनर्जी पैदा नहीं होती। समण संघ अपना काम करता है, जैसे बाबा साहेब अम्बेडकर अपना काम करते थे, जैसे बुद्ध ने अपना काम किया, उन्होंने कभी किसी से शत्रुता नहीं की, ना ही निगेटिव काम किया, ना ही किसी का विरोध किया। चुपचाप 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 बस अपना काम करना। अभी हमारे जो संगठन है वो क्या करते हैं, वो अपना काम नहीं करते।
वो दुश्मन दुश्मन बहुत करते हैं, गाली बहुत पकते हैं, बम्बड़ बम्बड़ को गाली बकते हैं और उनको दोस्तों की याद नहीं आती। और दुश्मन दुश्मन करते करते ही आपस में संगठनों के दुश्मन हो गए। अपने ही लोग अपने ही संगठन बनाए हुए अपने ही और संगठनों के दुश्मन हो गए। कहाँ दुश्मन का पीछा करना था और कहाँ खुद दुश्मन हो गए और आपस में लड़ बैठे और लड़ तो बैठे, हमारे लोगों को लड़ा दिया, हमारे लोगों को दसियों पार्टी में बदल दिया, वो लड़ रहे हैं आपस में। अभी चुनाव आ रहे हैं पाँच राज्यों में, हमारे ही लोग आपस में पार्टी बना के आपस में लड़ेंगे। इससे ज़्यादा बुरी स्थिति हमारे लिए और क्या हो सकती है कि हमारे लोग ही आपस में लड़ेंगे और जीत कोई और जाएगा। ये जो नकारात्मक एनर्जी है, ये संघ में नहीं होती। तो संघ किसी की नकल भी नहीं करता। यानी समण संघ के ओरिजिनल रूल हैं, पुराने रूल हैं, वही नियम चलते हैं, वो कभी किसी के नियम पे नहीं चलता। तो समण संघ के अंदर, यानी हम जो भारत के लोग we the people है, इसमें कोई गुटबंदी भी नहीं होती, इसके कभी टुकड़े भी नहीं हो सकते, क्योंकि संघ में कभी कोई टुकड़ा दूसरा नहीं बन सकता। क्यों बनेगा? क्योंकि यहाँ सारे लोगों की बात सुनी जाती है और यहाँ कोई झगड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पैसा इकट्ठा नहीं होता, यहाँ कोई अकाउंट नहीं है तो झगड़ा होगा क्या जब पैसे का बंटवारा नहीं? यहाँ कोई राजनीति नहीं है तो झगड़ा होगा क्यों? यहाँ कोई पद पोस्ट नहीं है तो झगड़ा होगा क्यों? यहाँ वीआईपी कल्चर नहीं है तो किसी को बीच की कुर्सी, किसी को प्रतिष्ठा, किसी को मान सम्मान होगा क्यों? तो यहाँ कोई टुकड़ा नहीं बन सकता। कोई आदमी कहे कि मैं भी समण संघ बनाता हूँ तो वो इन्हीं इन्हीं नियम पे बनाएगा। अगर इन नियम पे बनाएगा तो समण संघ है तो वो आपस में तुरंत मिल जाएँगे, जैसे पानी से पानी मिलता है। और कोई आदमी इन नियमों से हटके बनाएगा तो वो संगठन बनेगा, तो संगठन तो आपस में लड़ते हैं, उसका संघ से कोई लेना देना है नहीं। तो ये जितना भी संगठन है, ये कभी किसी, जो ये संघ है, ये कभी किसी को आगे बढ़ने से नहीं रोकता। जिसमें जितनी क्षमता है काम करो भाई, या बात मत रखो, काम रखो। जो काम रखेगा संघ उसे ऑटोमेटिक आगे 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 काम करने वाला चाहिए। जितना काम कर सकता है संघ में उसको उतना ही सम्मान मिलता रहता है उसके काम से और उसकी सीनियरिटी से। जितनी मेहनत करेगा उतना ही संघ उसको रिकॉग्नाइज करेगा। तो ये हमारे बाप दादों ने बनाया है, हमने तो बनाया नहीं, हमें तो इतनी अकल है नहीं। ये हमारे जो दादा दादी और जो प्राचीन लोग थे, जो बुद्ध से भी पहले के लोग थे, ये उन लोगों ने बनाया है, वही इसके फाउंडर हैं। तो कोई ये भी दावा नहीं कर सकता, अरे भैया इसका फाउंडर तो मैं हूँ, या इसका फाउंडर तो तू है, या तो इसका फाउंडर तो वो है। और जो फाउंडर है उनके कोई नाम पता नहीं, कौन थे कौन नहीं, बस इतना पता है कि हमारे पूर्वज थे, हमारे बाप दादा थे, हमारे दादा दादी थे। तो फाउंडर तो किस्सा भी खत्म हो गया। कोई आदमी इसका क्रेडिट नहीं ले सकता कि ये संघ किसी व्यक्ति ने बनाया है, संघ पुराना बना हुआ है, पुराने इसके नियम है, तो नियम भी सारे सारे बने हुए हैं जो बुद्ध ने बाकायदा दे रखे हैं और जो आज की डेट में लिखित में है, विनय पीटक में है। तो इसकी मेंबरशिप भी बड़ी सरल है भाई। जितने भी लोग हैं भारत के अंदर और भारत के बाहर जो S C S T O B C में पैदा हुए हैं वो सारे समण हैं, चाहे वो बहुजन कहें अपने आप को, क्योंकि अब बहुजन के नाम से पार्टी आ गई तो मामला खत्म हो गया, चाहे मूल निवासी के उन्होंने भी पार्टी बना ली तो मामला खत्म हो गया। तो पुराना शब्द एक ही बसता है, समण। तो जितने भी समण में लोग हैं जो पैदा हुए हैं समण में, चाहे देश में या विदेश में, वो इसके जन्मजात मेंबर हैं, उनकी मेंबरशिप कोई नहीं छीन सकता।
संघ छीन सकता है। संघ के खिलाफ अगर वो काम करेंगे तो संघ अगर आदेश दे देगा तो उनकी मेंबरशिप सस्पेंड हो सकती है, टर्मिनेट हो सकती है, मगर वो दोबारा भी आ सकते हैं। अगर आप अपना आचरण ठीक करेंगे तो फिर दोबारा भी संघ उनको ले सकता है। जैसे पुराने समय में कहते थे इसका हुक्का पानी बंद हो गया, फिर बाद में पंचायत बैठती थी, कहते जी अब ये ठीक हो गया, वही संघ है। अब छोटे छोटे गांवों में छोटे छोटे रूप में चलता है। हुक्का पानी बंद करने का मतलब है कि संघ ने उसको निकाल दिया। ये देश का है, कहीं विदेश से नहीं आया। समण संघ की सारी चीजें एक एक चीज देसी है, देश का है, तो आप स्वदेशी होने का गर्व हासिल कर सकते हो कि मेरे देश का मेरा श्रमण संघ है, मैं स्वदेशी हूं, तो आपकी नागरिकता पक्की हो जाती है, क्योंकि आप नागरिक हो श्रमण संघ के, तो इसका मतलब देश के आप नागरिक हो। ये गण व्यवस्था पे चलता है। गण व्यवस्था का मतलब है कि जब लोग इकट्ठे कहीं होते हैं तो उसको गण बोलते हैं, जो वो व्यवस्था बताते हैं उसको गण व्यवस्था पर चलते हैं, तो ये गण व्यवस्था है। और ये सबको बराबर करता है, यानी सबको बराबर मानता है। इसमें सबकी चलती है और किसी की भी नहीं चलती, यानी सबकी चलती है, समूह के रूप में चलेगी, और कोई व्यक्ति अगर अपना अकेले चलाना चाहेगा तो वो नहीं चला सकता। प्रस्ताव तो रख सकता है, मगर प्रस्ताव तभी माना जाएगा जब उस पर बहुमत से पास हो जाएगा। तो इसलिए सबकी चलती है। तो इसमें बोलने का भी बहुत बढ़िया नियम है, इसमें सब एक दूसरे को बराबर बोलते हैं। तो यहाँ वी the people में भी सब एक दूसरे को, जो जेंट्स हैं वो एक दूसरे को सर कह के बोलते हैं और जो महिलाएं हैं उनको बहन जी कह के बोलते हैं। तो यहाँ सब एक दूसरे को सर कह के बोलते हैं, चाहे कोई कितना ही पढ़ा लिखा है, चाहे कोई कितना कम पढ़ा लिखा है, चाहे किसान है, चाहे मजदूर है, चाहे अफसर है, चाहे रिटायर है, चाहे बूढ़ा है, चाहे बच्चा है, यहाँ सबको सर कह के बोलते हैं एक दूसरे को, और महिलाओं को बहन जी कह के बोलते हैं। तो ये सारे के सारे जो नियम हैं, ये सारी सारी चीजें हैं, ये इसको आलिशान बनाते हैं। समण संघ जैसा कंसेप्ट और समण संघ जैसी आइडियोलॉजी पूरी दुनिया में यहीं से गई है, और इससे बेहतर आइडियोलॉजी, इससे बेहतर कंसेप्ट, कंसेप्ट और इससे बेहतर ये जो चीज है इकट्ठा होने की, ये पूरी दुनिया में नहीं है। यट फिर भी बावजूद इसके समण संघ तब तक काम नहीं कर सकता, संघ तब तक नहीं बन सकता, तब तक मजबूत नहीं हो सकता जब तक आप इसमें बात रखने की बजाय काम नहीं रखोगे। यानी कि आपने काम रखना पड़ेगा इसमें, बात नहीं रखनी है इसमें। कंसेप्ट तो बहुत सिंपल सा है, जुड़ना है जोड़ना है, और इससे आलीशान किसी के पास कंसेप्ट हो तो वो ले आए, हम तो उसको भी अडॉप्ट कर लेंगे। वैसे बुद्ध से अच्छा कंसेप्ट आज तक जो संघ का दिया है वो किसी के पास है नहीं। अगर होता तो हमारे कंसेप्ट को लोग लेके नहीं जाते, कोई अपना भी इजाद करते। अभी तक तो दुनिया में इजाद हुआ नहीं, यही कंसेप्ट सबसे अच्छा है। मगर ये कंसेप्ट फेल हो जाता है अगर खाली हम बात बनाएं और काम ना रखें, खाली हम तर्क वितर्क करें और हम किसी गलत में कम ना करें।
निकालता तो भी चार्ज ले लेगी। कोई बात नहीं कोई बात नहीं, बदल दो मुझे बैटरी और वो दे दो।
इसलिए इसलिए हमको काम करना है और काम करने से पहले हमको इस पर भरोसा करना है। तो भरोसा करने के लिए चिंतन कर लीजिए, मनन कर लीजिए, खूब अच्छी तरह से अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कीजिए, तर्क कीजिए, वितर्क कीजिए, पूछिए, पचास परसेंट पूछिए, कोई मन में आता है वो पूछिए। जितनी शंका समाधान है, यानी वहम है, डाउट्स हैं, या विचिकित्सा बोलते हैं पाली के अंदर, जितनी विचिकित्सा है वो सारी दूर कर लीजिए। और जब सारी दूर दूर हो जाए तो फिर दो काम करने हैं, जैसे पुराने जमाने में हमारे पूर्वजों ने किए। क्या किए? एक तो वो लोगों को बताने के लिए उनके घर घर जाते थे, घर घर जाते थे और खाना बहुत कम लेते थे उनसे, एक टाइम का खाना, जिनको भिक्खु बोलते थे, भिक्खुणी बोलते थे, महिलाएँ भी जाती थी तो घर घर जाते थे। तो कुछ लोगों ने तो अपना जीवन दे दिया इस काम के लिए कि हमें जोड़ना है और जुड़ना है, हम शादी नहीं करेंगे। ये शादी ना करने की परंपरा जो फुल टाइमर कार्यकर्ताओं में आई है, ये बौद्ध भिक्खु और भिक्खुणी से आई है, जो बुद्ध से आरंभ हुई है। उससे पहले लोग शादी भी करते थे। तो शादी नहीं करेंगे, पूरा जीवन समाज को जोड़ने में देंगे और समाज को जोड़ के मानेंगे, ऐसे प्रण के साथ वो जाते थे, घर घर जाते थे। तो उन्होंने अपनी सारी बुराई छोड़ दी, बस खाना लेते थे, वो भी तब जब सूरज ऊपर आ जाए, यानी बारह बजे, उससे पहले पहले, उसके बाद खाना भी नहीं लेते थे और खाना इकट्ठा नहीं करते थे, ना पैसा लेते थे, ना कपड़ा लेते थे, ना कोई और चीज लेते थे, और एक जगह रुकते भी नहीं थे, कोई मठ आश्रम नहीं बनाते थे, चलते रहते थे। और दूसरा तरीका यह था कि लोगों को बुलाते थे कि भाई एक जगह इकट्ठे हो जाओ, वहाँ पर आकर हम बताएँगे। तो इन दोनों पुराने तरीकों से ही हम जीत सकते हैं कि हम लोगों के पास जाएँ और बिना किसी लालच के जाएँ, वहाँ जाएँ, अपनी बात बताएँ, ना उनका खाना खाएँ, ना उनका पानी पिएँ, बस अपनी बात बताएँ, अपने काम की बात बताएँ और उनसे पूछें उनके डाउट्स क्या हैं, उनको कंसेप्ट के बारे में बताएँ कि भाई जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। और जहाँ लोगों को इकट्ठा कर सकते हैं, जैसे किसी पार्क में, किसी वाल्मीकि मंदिर में, किसी कबीर भवन में, किसी गाडगे भवन में, किसी सतनामी भवन में, किसी रविदास भवन में, किसी Ambedkar भवन में, किसी बुद्ध विहार में, किसी चौपाल में, किसी खुली जगह में, जहाँ भी फ्री की जगह मिलती हो वहाँ बुलाएँ, या जहाँ लोग मिल जाएँ वहाँ जाना चाहिए और उनसे बात करनी चाहिए। जब तक आप वहाँ काम नहीं रखेंगे, यानी वहाँ बात नहीं रखेंगे, वहाँ से बात नहीं जोड़ेंगे, वहाँ से उनको नहीं समझाएँगे, तब तक कंसेप्ट कितना ही अच्छा हो, कितनी बढ़िया आइडियोलॉजी हो, कितना ही बढ़िया संघ हो, वो काम नहीं करेगा। काम तो तभी करेगा जब आप उसमें काम करेंगे, क्योंकि नियम तो बहुत पहले सब कुछ बताए जा चुके हैं, मगर हम फेल क्यों रहे? क्योंकि हम इकट्ठे नहीं हुए। हमारे लोग एक सेंटेंस बार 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 बोलते हैं, और मैं बार बार कितनी बार बोला है, और मैं बार बार इस बात को बोलूँगा कि वो सेंटेंस है कि बाबा साहब ने कहा, बड़े ज़ोर से बोलते हैं, बाबा साहब ने कहा कि देखो संविधान को चलाने वाले अच्छे होंगे तो संविधान अच्छा है और चलाने वाले खराब होंगे तो खराब है। और ऐसे कह के एक छह फुट की चादर में आठ फुट का आदमी सो जाता है, खींच तान के उसको चादर को, कि मेरा काम तो हो गया, मैंने आज बता दिया। अरे भाई बाबा साहब ने ये बात बता दी है तो ये तेरे को समझाई है। क्या समझाई है? कि भाई अच्छे लोग वहाँ पहुँचने हैं तो संविधान अच्छा है, और खराब लोग वहाँ पहुँचेंगे तो इससे उम्मीद मत करना। तो अब अच्छे लोग तो वहाँ पहुँचने हैं, तो अच्छे लोग पहुँचने का इंतज़ाम करो, या उन लोग जो खराब लोग हैं उनको अच्छा करने का इंतज़ाम करो। तो अच्छे लोग पहुँचने के लिए आपको लोग इकट्ठे करने पड़ेंगे, और खराब लोगों को ये कहने के लिए कि तुम अच्छा काम करो तब भी आपको लोग इकट्ठे करने पड़ेंगे। तो आपको हर हालत में लोग इकट्ठे करने पड़ेंगे। तो संविधान तो तभी अच्छा होगा जब आप उस पर काम करोगे। खाली बाबा साहब कह के चले गए और आपने, आप मजे से जाके सो गए कि बाबा साहब ने कहा था क्या करें जी, गंदे लोग आ गए, संविधान तो बहुत अच्छा था, बाबा साहब तो पहले ही बता के गए थे, अब गंदे लोग आ गए तो हम क्या कर सकते हैं, देखो बाबा साहब ने बताया था। अरे भाई बाबा साहब क्या सारा काम करवाओगे बाबा साहब से क्या? बाबा साहब ने इशारा कर दिया, बता दिया, अब मेहनत करो, अब इसमें बातें डालने की बजाय काम डालो, लोगों को इकट्ठा करो। बाबा साहब ने यह भी तो कहा है कि संविधान वीदा पीपल से चलता है, अगर वीदा पीपल इकट्ठे हो जाएँगे, लोग इकट्ठे हो जाएँगे तो संविधान वैसे ही चलेगा जैसा वीदा पीपल चाहते हैं। तो भाई अच्छे लोगों को इकट्ठा कर लो। तो ये समण संघ में पहली बार ऐसा हो रहा है जब यहाँ अच्छे आदमी रुक रहे हैं और अच्छे आदमी टिक रहे हैं। जो निकम्मे आदमी हैं वो तो चले जाते हैं, जो खाली भाषण देने आते हैं वो भी निकल जाते हैं, जो यहाँ नेता बनने आते हैं वो भी चले जाते हैं, जो यहाँ पर्ची चंदा धंधा और पद पोस्ट के लिए आते हैं, पैसे के लिए आते हैं, वो भी चले चले जाते हैं, जो यहाँ वीआईपी की कुर्सी के लिए ढूँढने आते हैं वो भी चले चले जाते हैं, जो यहाँ अपना कुछ अकड़ वकड़ दिखाने आते हैं वो भी चले जाते हैं। तो यहाँ कौन रुकता है? यहाँ रुकता है बाबा साहब का अनुयायी, यहाँ रुकता है बुद्ध का सफेद कपड़ों में असली भिक्खु, यहाँ रुकता है कबीर साहब का, कबीर दास का असली संत, क्योंकि उनको पता है कि काम करने से काम होता है, भाषण देने से काम नहीं होता। इसलिए वो यहाँ शांति से काम कर रहे हैं। और कितना काम किया सात महीने के अंदर। सात महीने पहले जब ये स्टार्ट हुआ था पोर्टल पे, तो यहाँ कुछ लोग जुड़ा करते थे, फिर उन लोगों ने कुछ पक्के इरादे किए, अधिष्ठान किया, दृढ़ निश्चय किया कि हम अपना जीवन इसमें देंगे और काम लगाएँगे। फिर उन्होंने बड़ा तर्क वितर्क किया, फिर उनको समझ में आ गया ये संघ है हमारा जो हमारा कल्याण करेगा। तो इसमें जो ओल्ड एज के लोग थे वो वो भी लग गए, जो जवान है वो भी लग गए, जो महिलाएँ वो भी लग गई।
सब लग गए और सब अपना पैसा खुद खर्च करते हैं भाई, कोई किसी का नहीं खाता। अब तो एक नियम और भी बन गया है कि दूसरे शहर में अगर मीटिंग होगी और दूसरे किसी भाई के यहाँ जाके रुकेंगे तो उसको लिफाफे में कुछ पैसा भी दे के आएँगे, जो उसके खाने खर्चे का रहने का होता है वो भी दे के आएँगे और ज़रूर दे के आएँगे, ये भी नियम बन गया है। यानी सब लोग यहाँ स्वाभिमानी लोग हैं, इनको कोई नहीं खरीद सकता, इनको कोई नहीं बेच सकता, क्योंकि ये किसी की रोटी नहीं खाते। ये जब मीटिंग करने जाते हैं तो अपनी रोटी अपने कपड़े में बाँध के लेके जाते हैं, ये अपना खर्चा खुद उठाते हैं। यहाँ कोई अकाउंट नंबर कभी ज़िंदगी में होगा ही नहीं, यहाँ चंदे की पर्ची कभी बनेगी नहीं, क्योंकि संघ में ना चंदा इकट्ठा होता है ना अकाउंट इकट्ठा होता है। तो इससे बेहतर व्यवस्था कहाँ हो सकती है? तो सारे लोग व्यवस्था अपने आप चलाते हैं। लखनऊ की मीटिंग है 26 तारीख को, वहाँ डॉक्टर इकट्ठे हो रहे हैं, तो डॉक्टर सब अपने खाने का पैसा दे रहे हैं और जो लोग जा रहे हैं वो भी अपने खाने का पैसा दे रहे हैं और खाने का तो पैसा दे रहे हैं, अपनी कुर्सी का किराया भी दे रहे हैं, वहाँ पर जो हॉल है उसका किराया भी दे रहे हैं। तो वहाँ पैसा उन्होंने दिया सारा सारा। तो बहादुर बहादुरगढ़ के अंदर भी 26 तारीख को मीटिंग है, पिलर नंबर 830 के बराबर में इंस्टीट्यूट है, वहाँ मीटिंग है। तो वहाँ जो लोग आ रहे हैं अपना खाना लेके आएँगे, कोई पैसा इकट्ठा नहीं हो रहा, फ्री का हॉल है वो, और वहाँ फ्री की कुर्सी पड़ी हुई है, वहाँ बैठेंगे, वहाँ मीटिंग करेंगे। तो हर हफ़्ते हिसार में परियार साहब पार्क के अंदर बैठते हैं, तो वहाँ 10 20 30 लोग आते हैं, उनको वो चने खिलाते हैं, वो वो मूंगफली लेके आते हैं, वहाँ बातचीत होती है और वहाँ पर वो अपना काम करते रहते हैं। तो करमवीर सिंह चंडीगढ़ में मीटिंग लगाने वाले हैं, तो वो लगातार लगातार काम कर रहे हैं। तो ये सारी टीम अपने आप काम कर रही है, ये सारी की सारी हेडेड बाई संघ है, यानी ये संघ को रिपोर्ट करते हैं, संघ में आके बताते हैं। तो सोमवार को संघ की मीटिंग होती है, उसमें सब अपना अपना काम बताते हैं, मैंने इतना काम कर दिया, मैंने इतना काम कर दिया, मैंने इतना काम कर दिया। सबसे ज्यादा तेज काम चलता है उत्तर प्रदेश के अंदर, जिसमें प्रकाश सिंह जी और योगेंद्र सिंह जी और उनकी पूरी टीम दिन रात लगी लगी हुई है, दिन रात लगी हुई है। सबसे ज्यादा स्पोक वहाँ के बने हुए हैं। तो स्पोक क्या होता है? स्पोक होता है जो ज्यादा काम करना चाहता है, जो अंदर आकर काम करना चाहता है, जो काम को समझना चाहता है और काम की ज़िम्मेदारी लेता है, और जो जिम्मेदार व्यक्ति है, जो बाबा साहब का सच्चा अनुयायी है, जो पेरियार का सच्चा अनुयायी है, जो बुद्ध का सच्चा अनुयायी है, वो कहता है कि मैं काम करके देखना चाहता हूँ। काम करने की बाध्यता नहीं है, काम का ये नहीं है कि आगे तो आपका काम करना ही करना पड़ेगा, काम करके आके देखना चाहता हूँ, अच्छा लगे तो रुक जाएगा और खराब लगे तो बता जाएगा हमको कि भाई इसमें ये कमी है, संघ उसको दूर कर लेगा, नहीं दूर करेगा तो संघ खत्म हो जाएगा। मगर संघ खत्म नहीं होता कभी, क्योंकि संघ अपनी इम्प्योरिटी को, जो अपनी कमियाँ हैं उनको लगातार दूर, दूर करता रहता है, दूर करता रहता है, नए नए नियम बनाता रहता है और संघ खुद नियम बनाता है, सारे के सारे नियम। तो यहाँ जो 156 लोग हैं, जो लोग चाहते हैं कि हम काम करना चाहते हैं, सक्रिय काम करना चाहते हैं, वो जुड़े। तो कई बार लोग पूछते हैं जी जुड़े किससे जुड़े, कैसे जुड़े? भाई आप यहाँ अपना माइक खोलिए और बोल दीजिए कि मैं काम करना चाहता हूँ सक्रिय रूप से, या ऐसे लोगों को ढूंढ लीजिए जो काम कर रहे हैं, उनको कंसेप्ट रखिए तो उनके साथ आइए।
या यहाँ चैट बॉक्स है उसमें अपना नंबर डाल दीजिए, या जिसने आपको लिंक दिया है, लिंक जहाँ से आया वहाँ कहिए, तो धीरे धीरे जुड़िए। सारे पूरे देश के अंदर बहुत तेजी से जुड़ते आ रहे हैं। महाराष्ट्र के जो रमेश नामदेव कटके जी हैं, वहाँ उन्होंने नागपुर में तीस तारीख की मीटिंग लगा दी है। तीस तारीख को जो साथी नागपुर जाना चाहे वो नागपुर जाएँ, आपको महाराष्ट्र के लोग वहाँ मिलेंगे। वहाँ दूसरी मीटिंग है, पहली मीटिंग अमरावती में लगी है, दूसरी नागपुर में है, फिर वहाँ पाँच छह मीटिंग और भी हैं, पंजाब की भी मीटिंग है, उसके बाद सांची के अंदर भी मीटिंग तय हो गई है। ये लगातार लगातार पूरे देश में मीटिंगें चल रही हैं। दिल्ली में हर महीने मीटिंग होती है। तो आप जितनी तेजी से बचना चाहते हैं, जितनी तेजी से अपने दुख दर्द दूर करना चाहते हैं, जितनी तेजी से आप चाहते हैं कि संविधान में जो लिखा हुआ है वो आपको मिल जाए, तो उसके लिए आप संविधान की बात मत रखिए, काम रखिए। क्योंकि संविधान कहता है बात करने से मैं तुम्हें कुछ नहीं दूँगा, मगर अगर इकट्ठे होने का काम करोगे तो सब कुछ दूँगा। इतना सा अंतर आपने समझना है कि हमको करना क्या है। बेसिकली हमको अब बातें नहीं करनी है। बाबा साहब हमको सारी बातें बता गए, हमें बाबा साहब पे पूरा यकीन है। बाबा साहब ने हमसे कहा संगठित रहो, ऑर्गेनाइज रहो। हम बाबा साहब की बात को सौ परसेंट यहाँ समर्थ संघ के लोग फॉलो करते हैं। हम अपना दिमाग ज्यादा नहीं लगाते, हम सिर्फ जुड़ने और जोड़ने का काम करते हैं। क्योंकि अगर बाबा साहब की ये बात सच्ची है कि संगठित होना है तो भाई पहले संगठित होकर देख लिया जाए और उसके बाद आगे काम करें। तो कुछ चतुर लोग कहते हैं उद्देश्य क्या है जी आपका, आप करोगे क्या इकट्ठे होके? तो उनके दिमाग में ये रहता है कि जी ये राजनीति करेंगे, या कुछ के दिमाग में रहता है कि ये बुद्ध में जाएँगे, प्रबुद्ध भारत बनाएँगे, या कुछ के दिमाग में रहता है कि ये कोई सामाजिक क्रांति करेंगे, या कुछ के दिमाग में रहता है कि ये एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, यूनिवर्सिटी वगैरह के लोगों को पढ़ाएँगे, या कुछ के दिमाग में रहता है कि ये सरकारी कर्मचारियों की नौकरी या आरक्षण को बचाएँगे, या कुछ के दिमाग में रहता है कि ये कोई आर्थिक काम करेंगे, कोई फैक्ट्री इंडस्ट्री खोलेंगे। भाई हर काम के लिए आदमी इकट्ठे करने हैं और ये सारे काम लोग कर करके देख चुके हैं। इसके हजारों लाखों संगठन हैं इन, इन कामों को करने के, और सारे संगठन फेल हैं, सबके रिजल्ट आ चुके हैं। बस एक काम नहीं हुआ भारत में, संघ जो हमारा पुराना था वो नहीं बना। इसको भी बना के देख लेते हैं, एक बार मन से बना के देख लेते हैं। संघ कभी जिंदगी में फेल नहीं हुआ, संघ के कभी खाली हाथ नहीं आया संघ। जब दो अप्रैल अट्ठारह को संघ बना, सड़क पे टेम्परेरी संघ बना, अपने आप बन गया, ऑटोमेटिक बन गया, क्योंकि सारे लोग इकट्ठे हो गए तो संघ बन गया, तो परिणाम आ गया। टेम्परेरी संघ बनाया, थोड़े समय के लिए संघ बनाया तो थोड़ा सा परिणाम आ गया, तो एक रिजल्ट वापस आ गया। तो किसानों ने एक साल के लिए परमानेंट संघ बनाया, बत्तीस किसानों के संगठनों ने मिलकर संघ बना लिया, तो एक साल बाद उनका रिजल्ट आया और उनका संघ अभी भी काम कर रहा है। हमारा जब संघ था तो हमने महाभारत बना दिया। ashok के समय हम चक्रवर्ती सम्राट थे और बाद तक भी हम राजा रहे, सात सौ आठ सौ साल पहले तक भी हम राजा रहे हैं। तो संघ जब तक था तब तक राजा रहे।
तो बाबा साहब ने भारत गणराज्य संघ बनाया। तो फिर जैसी संघ बना भारत गणराज्य संघ, तो हमें परिणाम मिलने शुरू हुए। हम पढ़ गए, हम लिख गए, हमको नौकरी मिली, हमको खाना मिला, हमको अकल आ गई। और फिर जब संघ टूटने लगा हमारा भारत गणराज्य संघ, यानी संविधान कमजोर होने लगा, तो फिर हमारी स्थिति खराब हो गई, नौकरी हमारी चली गई और कुछ हमारे पास है नहीं, अब बच्चों के फांके पड़ने वाले हैं। इसलिए संघे शक्ति, संघ में शक्ति होती है, इसे बच्चा बच्चा जानता है। और बड़े बूढ़े भी कहते हैं भैया इकट्ठे रहो, इकट्ठे रहो, इकट्ठे रहो, इकट्ठे रहो तो कोई दुश्मन नहीं आएगा, जानवर भी नहीं आएगा, इकट्ठे रहोगे तो जिंदा रहोगे, इकट्ठे रहोगे तो कोई भी मुसीबत नहीं आएगी, टल जाएंगी। बस ये काम हमने करना है और ये हमें जल्दी करना है, क्योंकि हम इकट्ठे हुए और संविधान चला गया हाथ से, संविधान की मान्यता खत्म हो गई, तो फिर इकट्ठे होने का भी कोई फायदा नहीं होगा। इकट्ठे होने का फायदा तभी तक है जब तक हम संविधान की छत्र छाया में हैं। तो संविधान हमें तभी तक बचाएगा तब तक संविधान में हम इकट्ठे होके आते हैं। इसलिए अभी इकट्ठे होके आएंगे तो अभी जीत जाएंगे, सौ साल बाद इकट्ठे होके आएंगे और संविधान ही रहा तो नहीं जीत पाएंगे। इसलिए जहां जहां इकट्ठे होके आएंगे वहां वहां जीतेंगे, जैसे जैसे इकट्ठे होंगे वैसे वैसे जीत जीते जीतेंगे, और जहां जहां इकट्ठे होंगे वहां वहां हम कामयाब होंगे। तो जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। इसलिए जिद्द अब भाषण देने की नहीं है, जिद्द अब अपनी बात करने की नहीं है, जिद्द अब ये है कि बताओ जी काम क्या है, बताओ जी कैसे जोड़ना है, बताओ जी तरीका क्या है। तो यहाँ जो एक्टिव मेंबर हैं, जो इसमें अंदर काम कर रहे हैं, वो हर एक व्यक्ति दस दस आदमी को जोड़ रहा है। तो आप उसमें एक्टिव मेंबर बने ना बने कोई बात नहीं, दस दस आदमी को जोड़ें, पोर्टल पे लाएं। ये जो कंसेप्ट है जो सुना है आपने, बड़ा साधारण कंसेप्ट है, इसको लोगों को सुनाएं, इसको बताएं, इसकी बात करें, इसकी चर्चा करें और यकीन रखें इस बार इस बार हम हारेंगे नहीं, क्योंकि इस बार नेता नहीं है, इस बार संघ है, इस बार साधारण लोग हैं, इस बार अच्छे हैं और इस बार कोई पैसा नहीं ले रहे, इसलिए लुटने का कोई चांस नहीं है। और इस बार कोई नेता कभी जिंदगी में आ नहीं सकता क्योंकि संघ में आता नहीं है। वो सारी कमियां इसमें दूर दूर कर दी हैं। फिर भी कोई कमी हो तो उसको चर्चा कर सकते हैं, डिस्कस कर, कर सकते हैं। जुड़ना है, जीतना है, जिद्द है जुड़ने की, और इस बार जीत के मानेंगे, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए। हारना नहीं सीखा हमने, अगर हम हार गए होते तो मर गए होते सारे सारे, इसलिए हारेंगे नहीं। अब तो हमारे साथ बाबा साहब भी हैं, पेरियार भी हैं, ज्योतिबा फुले भी हैं, और बुद्ध तो पहले से चले ही आ रहे हैं, इतने सारे संत भी हैं और हमारे इतने सारे लोग समझदार हैं। बस हमको संघ में आना है, इकट्ठे होना है। उनतीस लाख संगठन हैं जो इनएक्टिव हैं, चार लाख इसमें एक्टिव हैं। अगर ये सब एक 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 आदमी भी इकट्ठे हो जाएंगे तो हम उसी दिन जीत जाएंगे। फिर हमको ये नहीं कहना पड़ेगा कि बाबा साहब ने ये कहा था कि संविधान अच्छा है या संविधान खराब है। फिर हम ये कहेंगे कि हम अच्छे हैं। अब अगर संविधान को उन्होंने खराब भी कर दिया है तो हम संविधान को ठीक कर देंगे। धन्यवाद।
साधु साधु साधु।
साधु साधु।
बहुत सुंदर सर साधुवाद।
साधुवाद साधुवाद।
साधु साधु साधु।
बहुत बहुत साधुवाद सुदेश सर बहुत बहुत साधुवाद।
साधुवाद Sudhir Raj Singh.
सर बहुत बहुत शुक्रिया।
इसलिए सभी साथी सभी साथी प्रण लें।
सर हमारे
इसी तरह जैसे हमारे अभी सुधीर राज जी ने हमें सबको बताया कि हम सब भी ओथ लें कि हम इसको अभी जीतना है जीतना है, हारने देंगे, जुड़ेंगे, जीतेंगे, जुड़ेंगे, जीतेंगे।
हम्म
मैं तो राय रखता रहता हूँ मैं सो, सोच रहा हूँ कि जितने लोग अभी नए नए जुड़े हैं वो अपना परिचय दें और वो बताएँ कि उनको कैसा ये कंसेप्ट लगता है।
हाँ हाँ।
मैं तो मुझे तो मैं देखता हूँ कि कि बाबा साहब Ambedkar ने जो काम किया उससे पहले ऐसा नहीं था हमारे पास बहुत संत थे पीर थे फकीर थे और देवी देवताओं का भी कोई अनगिनत ग्रुप था हमारे।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जो तब्दीली बाबा साहब लानी चाहते थे जिसका संकल्प बड़ौदा में एक पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर बाबा साहब ने लिया कि भाई मैं जिस व्यवस्था ने मुझे आज ह्यूमिलिएट किया, जिस व्यवस्था ने मुझे आज इंसल्ट किया और मुझे, मुझसे मेरी आदमीयत छीन ली, अगर इस व्यवस्था की जड़ें उखाड़ कर मैंने सूरज की तरफ़ नहीं करी तो मैं अपने आप को गोली मार लूँगा।
हम्म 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 हम्म।
ये संकल्प था बाबा साहब Ambedkar का, जिसको उसने आजीवन पूरा निभाया।
हम्म
बाबा साहब की कहानी तो दिन ब दिन की आप देखोगे तो इतनी जटिलताओं से भरी हुई है, इतनी मुश्किलों से भरी हुई है। तो हम अपनी छोटी छोटी मुश्किलें लेकर उसके ऊपर विचार व्यवस्था करते रहते हैं। लेकिन जिस इंसान ने सारा कुछ अपना लुटा के, अपना परिवार, अपना अपनी अपना जीवन सारा लगाकर हमें जो कुछ दिया है, आज हम इतने नालायक हैं कि भाई उसको बचाने के मैं अक्सर कहता रहता हूँ कि जब बाबा साहब संविधान लिख रहे थे एक एक हमारा अधिकार लिख रहे थे तो एक हाथ में किताब ली हुई थी और एक हाथ में पेन था।
हम्म।
और करोड़ों लोगों को आज़ाद कर दिया। आज वो करोड़ों लोग जो आज़ाद हैं, आज संविधान बचाने की बात हो रही है। आज संविधान के ऊपर कितनी समस्याएँ हुई हैं, उसको दूर करने की बात हो रही है। और फिर भी मेरे लोग ये सवाल खड़ा कर रहे हैं कि इकट्ठे होकर हम क्या करेंगे? कुएँ में छाल मारेंगे। इससे इससे मैं गुस्से में कई बार कहता हूँ, इकट्ठे हो हाँ वो मुझे जब कई बार कहते हैं इकट्ठे होकर क्या करेंगे, समुद्र में डूब मरेंगे।
बिल्कुल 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 सर।
ये यही एक एक, एक रास्ता है उनको समझाने का भाई इकट्ठे हुए थे बाबा साहब ने शेड्यूल्ड cast को इकट्ठे किया फिर शेड्यूल्ड ट्राइब को इकट्ठे किया फिर ओबीसी के लिए भी सारा जतन किया।
हम्म।
तो बाबा साहब क्या हम बाबा साहब से भी आज बड़े हो गए हैं जो ये नहीं समझ रहे कि भाई इकट्ठे होके क्या करेंगे, इकट्ठे होके जो कुछ भी हमें बाबा साहब Ambedkar ने दिया उसको बचाएंगे। अगर हम बचा नहीं पाएंगे तो फिर हम समुद्र में डूब जाएं, कुएं में डूब जाएं या किसी पौंड में डूब जाएं, कोई कोई फर्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप तो लुधियाना से हैं, आपको लुधियाना की आ, आ, जो स्थिति है वो बहुत अच्छी तरह कि हमारे इकट्ठे ना रहने से कितना बड़ा नुकसान बुद्ध धर्म को वहां हुआ।
हाँ जी सर। हाँ सर। बिल्कुल मैं हम्म। बिल्कुल सर।
और जब तक जे जे जो <laughs> नालायक लोग, मैं नालायक कहूंगा क्योंकि मैं ये तो नहीं कहता कि भाई वो पढ़े लिखे नहीं हैं, पढ़े लिखे होकर भी वो नालायक लोगों ने कभी ये नहीं सोचा कि भाई मेरी अपनी ईगो को जिंदा रखने से बुद्ध धर्म के प्रचार प्रसार को क्या नुकसान होगा।
हम्म हम्म। हम्म।
आ, मेरी अपनी पर्सनैलिटी या मेरा अपना छोटा सा लालच के दो चार पैसे मुझे जहां से मिल जाते हैं उसको जिंदा रखने के लिए कितना बड़ा नुकसान किया जाए आप खुद जानते हैं, मैं आपको क्या बताऊं।
हम्म। बिल, बिल, बिल्कुल सर।
और अगर हम आज बी the people की तरफ से इकट्ठे हो जाते हैं और लुधियाना में एक बहुत बड़ा संघ का मीटिंग लगेगा, मुझे जो दिखाई दे रहा है बहुत जल्दी लगने वाला है, तो उन लोगों को भी आ, ये शायद शर्म आ जाएगी या <laughs> उनके अंदर की आदमियत भी जिंदा आ जाएगी कि जिस इंसान ने हमें इतना कुछ दिया उससे हमें आ, सबक सीख कर अपने लोगों को, अपने लोगों के लिए, अपने आने वाले बच्चों के लिए।
हम्म हम्म।
मैं तो मुझे एक 2000 में एक वीडियो मिली थी जो लुधियाना की थी, आ, शायद प्रचार समिति ने बनाई हुई थी, जिसमें दिशावर जी मुझे बुद्ध धर्म प्रचार समिति, हाँ बुद्ध धर्म प्रचार समिति ने बनाई, और उसमें मैंने देखा था कि बहुत से छोटे छोटे बच्चे जय भीम बुद्ध धर्म के नारे लगाते गाते हुए, ट्रॉलियों में बैठे हुए, ट्रैक्टरों पे चढ़े हुए।
हाँ वो पंजाब buddhist सोसाइटी, Punjab buddhist society थी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं सोच रहा था कि अगर जहां बुद्ध विहार बन जाएगा तो इसको बहुत बड़े पैमाने पे इन बच्चों को कुछ उम्मीद बनेगी कि हम वहां जाएंगे और हम हम भिक्षु बनेंगे, और जिस दिन ये भगवा चोला अपने डालेंगे शरीर के ऊपर, तो मैं इनको जाकर बताऊंगा एक दिन कि ये एक पीस ऑफ कपड़ा नहीं है, इस पीस ऑफ कपड़े के नीचे इतनी ताकत छुपी हुई है, इतना बल छुपा हुआ है कि कभी हम अफगानिस्तान से बर्मा तक राज करते थे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये ये चीजें इस ताकत को वो पहचानेंगे और अपनी लड़ाई खुद लड़ेंगे।
बिल्कुल सर।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली मनुवाद की जड़ें इतनी दूर तक फैली हुई हैं कि हमें दिखाई भी नहीं देती और हम मैं उसमें कामयाब नहीं हुआ। लेकिन आज मुझे ये बी द पीपल के कॉन्सेप्ट से ये नजर आ रहा है कि होगा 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 और बहुत जल्दी होगा। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ, क्योंकि मुझे जब चालू होता हूँ तो फिर रुकने का
जी।
जय भीम, नमो बुद्धा सभी को जय भीम।
जय भीम सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और ऐसी बात नहीं।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
sangha शरणं गच्छामि।
sangha शरणं गच्छामि।
दुतियम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु।